हेलो गैन when we ranking formula के पर numerical कर रहे थे यह इसका formula था यह question हमको कर रहे थे इसके पर हमें be यहां तो निकाल ली था I or in निकाल ली था and K निकाल रहेब तो अब यूट्यूब पे शायद वीडियो आगे पिछह हो गई है लेकिन रेंग काइन फामुला पढ़ने से पहले आपको यूलर फामुला पढ़ना पढ़ेगा फार बेटर अंडेस्टाइन ठीक है तो वह देख रहा है अब आई एल कि आई ए और आई निकल गया ना अब आपने निकालने के जो कि ये रेंग काइन फामुला में यूज करना है कि A is under root of i upon a what is i under root of 1.81 into 10 raised to power minus 7 divided by a 7.07 10 raised to power minus 4 स्क्राइब है करके देखें आई ये पहुन ही है ना 1.81 into 10 raised to power minus 7 divided by 7.07 into 10 raised to power minus 4 स्क्राइब रूट 0.016 यूनिट्स को यह आएंगे इसके ठीक है यूनिट्स अगर रखना है इसके तो इसके नोट मीटर 4 होता है इसका मीटर स्केर होतों मीटर स्केर यह आएगा ना ठीक है आगे चलते हैं अब सारी चीज़ा निकल गया अब आप यह में प्रेंग काइन फामॉला लगा सकते हो देरफोर बीसी विल बी इकल टू फामॉला का है सिगमा सी इंटू अपॉन प्लस ए इंटू एल ए अपॉन के का होल स्केर यह फामॉला है ठीक है निकल दी आपने सारे पाट सिगमा सी कितना है सिगमा सी आपको गिवन है 550 इंटु 10 राज़ आपर 6 इंटु A इंटु A अपने काल दिया है 7.07 इंटु 10 राज़ आपर माइनस 4 ठीक है इंटु 1 प्लस ए कितना है इंटु 1 राइंक आई इंटु 1600 इंटु एल इए इक्वरें लेंथ हागी 1.5 ठीक है इस बड़े भी के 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 यहां लिख्या उपर ना 0.016 स्क्वेर इसको सावल करनो अब 550 इंटु 10 राइस तो पावर 6 इंटु 7.07 इंटु 10 राइस तो पावर माइनस 4 यह आगी उपर वाल टर्म 388.85 इंटु 10 राइस पावर 3 डिवैड़ भी तैल इसको सॉल कर लेते हैं 1.5 डिवैड़ भी पॉइंट 016 इसका स्केर है जो अब यह इसको हम डिवाइड करेंगे 1600 से 1600 ठीक है और प्लस 1 करेंगे बनेगे 6.49 तो 388.85 इंटु 10 इसको ब्रैके नम रखते हैं सो क्रिटिकल लोड भाई रेंग काइन फांबला वह ऐसे करना है ठीक है एक और नमरीकल देखते हैं कैसा करना है तक प्लस 1.5 मीटर जोंग थोड़ फिर इंट को लम है one of the end condition क्या है? one of the ends of the column is fixed and other is free so L is equal to , L is equal to 2 L होया taking , इस इस उसमे इस नई चीज़ आगए यह भी important है taking factor of safety एस थ्री कैलकुलेट द इसमें क्रिटिकल लोड निगालना है इसमें सेफ लोड निगालना है ठीक है सेफ लोड यूजिंग नुबर वन रेंग काइंस फामुला टेकिंग सिग्मा सी 560 न्यूटन पर मिलिमेटर स्केर और इसमें ए भी होता न and a is equal to 1 by 1600 ठीक है और second दूसरा वह गया है यूलर्स यूलर्स फामुला से आपने निकालना है दोनों फामुले यूजिंग करके आपने क्वेश्चन निकालना है यूलर्स फामुला ठीक है और इसमें e कितमा दिया है यूलर्स फाम हमें e काम आता है 1.2 into 10 raised to power 5 newton per mm square ठीक है यूजिंग आपको दिया हुए सल्यूशन क्या आएगा पहले हम यूजिंग करेंगे रंकाइंड इक्वेश्चन फामुला यूजिंग करके रंकाइंड फामुला क्या कहता है क्रिटिकल लोड इस इकल टू पहले गिवन लिखाना गिवन क्या है लेंथ कितनी है 1.5 मीटर ठीक है सब्सक्राइब सेक्षिन है सेंट डामेटर 5 सेंटीमेटर 0.05 मीटर फिक्ष्ट दूसरा फ्री है त्वाइस फैल हो गया 3 मीटर इसमे निकालना है बद उद एक के रेम से निकालना है क्रिटिकल लोड निकालने के बाद सेफ लोड निकालना है वो तो कैसे निकालेंगी यूजिं फैक्टर रस इफ्टि इसको लिखते हैं फोस्ट ये स्याइफ लोग है ठीक है यह रखते हैं क्या है युलस हम लख़ा पहला आगा है रंकाइन्स फार्मुला ठीक है रंकाइन्स फार्मुला क्या कहता है critical load is equal to sigma c into a upon one plus a into l e upon k का host cap ठीक है तो sigma c अब को दिया हुए a निकालना है a will be equal to pi by 4 into d square a की single solid column है pi by 4 into d 0.05 square 0.05 square multiply by pi divided by 4 1.96 10 raised to power minus 3 meter square 2.90 3.0 i is pi by 64 d raised to power 4 यह formula आपको सारे इस प्योंने चाहिए तब कुछ निकलता है 0.05 raised to power 4 0.05 raised to power 4 multiply by pi divided by 64 3.06 3.07 कर लो 10 raised to minus 7 meter raised to power 4 therefore k will be equal to की किसके परपर रहा अंदर रूट आईये पहोने ये फामला पता आपको अंदर रूट आई आई आगा 3.07 10 raised to power minus 7 1.96 into 10 raised to power minus 3 3.07 into 10 raised to power minus 7 divided by 1.96 into 10 raised to power minus 3 स्केरोट इसके रोट 0.01 25 ठीक है में इसके रहा है एसका है ति करा दो देफ़र PC विल बीकल टूट सिगमा थी इस सिगमा सी सिग्मा सी अंदर इसको चेंज नहीं किया है कर ना इसको चेंज लिए इसको चेंज लिए ना इन टैन रिश्ट पार 6 आजाएगा इंटु एरिया आगया 1.9610 raised power minus 3 divided by 1 plus a 1 by 1600 equivalent length कितनी है twice of ln 3 by k k आगया 0.0125 इसका स्केर ठीक है तो लेस्वाल इसको 560 into 10 raised power 6 multiply 1.96 into 10 raised power minus 3 यह ताम आगी 1.097 into 10 raised power 10 raised power 6 ठीक है यह ताम कितनी हागी पहले इसको solve करो 3 divided by 0.0125 ठीक है 3 divided by 0.0125 ठीक है एसको स्केर इवाल इसको स्केर इवाल इसको स्केर इवाल इसको ठीक है तो 1.097 into 10 raised power 6 divided by 1.097 into 10 raised power 6 divided by 37 29.65 into 10 raised power 3 Newton इसको स्केर इसको स्केर इसको अबिक लेता है यह तो आगे आपका critical load इसको स्केर आपका therefore P safe will be equal to P safe कैसा नहीं कालेगा critical order upon factor of safety 29.65 x 10 raise to power 3 divided by factor of safety is 3 this is 9.88 x 10 raise to power 3 Newton यह है safe low ULOS formula आप खुद पार्ट कर ले ना ठीक है मैं इसका आंसर ले देता हूँ critical order कितना है ULOS formula में जो इनके according है 402 00 newton और factor of P safe आगया 1340 newton यह है यह हमको तो निकाल लेगी है हमको निकाल लेगी है नहीं कोचन दो तेन कोचन निकाल लेगी है इस टाइप के है okay thank you पुर्चल